नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भारत विभिन्न संस्कृतियों और विभिन्न धर्मों का देश है। यहाँ पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और बौद्ध, साथ ही साथ जैन धर्म और इत्यादि धर्मों के लोग निवास करते हैं। साथ ही साथ आज की इस खास वीडियो में हम आपको बताएंगे इस्लाम से जुड़े कुछ खास ऐसे फैक्ट जो शायद आपको नहीं पता होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि नमाज पढ़ने से पहले आखिर मुस्लिम लोग क्या करते हैं। इस्लाम में नमाज का बहुत महत्व है और मुसलमान भी इस परंपरा को खूब अच्छे से निभाते हैं। ऐसे में मुस्लिम धर्म के लोग नमाज पढ़ने से पहले कुछ ऐसे कार्य करते हैं जिसे जानकर आप दंग रह जाएंगे। नमाज पढ़ने से पहले मुसलमानों को बहुत सारी बातों का ख्याल रखना पड़ता है। जैसा कि हिंदू धर्म में पूजा पाठ करते समय कुछ सावधानियां बरतनी पड़ती है, वैसे ही दोस्तों नमाज पढ़ने के लिए तीन नियम गुसल, इत्र और सिवाक बनाए गए हैं। नियम के अनुसार नमाज पढ़ने से पहले स्नान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके बाद इत्र लगाना भी अवश्य होता है। ऐसा माना जाता है कि नमाज पढ़ने से पहले इत्र ज़रूर लगाना चाहिए। वहीं दोस्तों, मुसलमानों को जुमे के दिन नमाज पढ़ने से पहले दांतों को साफ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इन तीनों नियमों का पालन करने के बाद ही नमाज की आवाज़ अल्लाह तक पहुंचती है। अगर आपको कार्य अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो दोस्तों, मिलेंगे अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।